हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube channel world of investment trade में। आज हम बात करने जा रहे हैं शेयर Va Tech Wabag के बारे में। और ये शेयर जो है आज ट्रेड कर रहा है 255 पे। और अभी देख सकते हैं ये फरवरी के स्टार्टिंग में करीब करीब 188 के पास था और ये 255 पहुंच गया है। तो ये काफ़ी बड़ा जंप हो रहा है इस शेयर में। तो इसके पीछे का न्यूज़ जानते हैं कि क्यों ये शेयर इतना भाग रहा है और इसके चांसेस क्या हैं, टारगेट क्या है, वो सब देखते हैं। तो आइए चलते हैं इसके न्यूज़ के पीछे कि न्यूज़ क्या है कि जिसके कारण से भाग रहा है। तो आप देख सकते हैं VA Tech Wabag stock rises to highest since October 2019 as Nomura ups target. तो नोमुरा ने इसका टारगेट बढ़ाया है। आइए जानते हैं थोड़ा इसके डिटेल के बारे में। तो यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट न्यूज़ है financial closure of HAM hybrid annuity model asset and a strong and well funded order book provide long term sales visibility. तो सबसे अच्छा ये जो है इसका जो फाइनेंशियल है वो स्ट्रॉन्ग होते जा रहा है, ये ऐसा बता रहा है। देखते हैं इसका डिटेल में कि क्या है ये। So VA Tech Thursday informed the brochure about the financial closure of its HAM project received from Kolkata Metropolitan Development Authority. It had earlier signed a 575 crore HAM concession against agreement under the Namami Ganges program. The company will execute engineering, procurement and construction of its project over 24 months, followed by operation and maintenance of 15 years. तो ये 15 years के लिए प्रोजेक्ट मिला है 575 करोड़ का, ये कोलकाता मेट्रोपॉलिटन डेवलपमेंट अथॉरिटी से। तो ये एक इम्पॉर्टेंट है जो कि इसके बढ़ने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। एक प्रोजेक्ट, दूसरा प्रोजेक्ट है Nomura expects a similar agreement of the company Patna HAM project worth rupees 247 crore. So order book is largely government funded or multilateral funded, providing comfort on cash collection, the research firm said. तो दूसरा प्रोजेक्ट है 247 करोड़ का पटना HAM से। तो एक कलकत्ता का मिल गया 575 का और पटना से मिल गया 247 करोड़ का। तो ये दो इम्पोर्टेंट अपडेट्स हैं, मतलब इनको प्रोजेक्ट्स मिले हैं जो कि बहुत अच्छी बात है। और इन्होंने सबसे मेन क्या किया है, डेप्ट जो है वो डिक्लाइन किया है 140 करोड़ से। आप पढ़ सकते हैं from the peak financial year 2019 of 430 crore and 200 crore in financial year 2020। So ये काफ़ी अच्छा न्यूज़ है, इन्होंने डेप्ट भी रिड्यूस किया है।
और बाकी डिटेल आप चाहे तो पढ़ सकते हैं, बट ये दो तीन इम्पोर्टेंट कि दो प्रोजेक्ट्स मिले इनको और उन्होंने अपने डेप्ट रिड्यूस किया है। आइए थोड़ा देखते हैं इसके फाइनेंशियल के बारे में। फाइनेंशियल देखेंगे रेवेन्यू के टर्म्स में, तो रेवेन्यू देखेंगे तो दिसंबर 2019 में ये 679 करोड़ का था और दिसंबर 2020 में 796 करोड़ का हो गया। और पिछले क्वार्टर में देखेंगे तो 608 करोड़ का था। तो पिछले क्वार्टर कंपेयर में देखेंगे रेवेन्यू बढ़ा है और यदि 1 ईयर बेसिस पे देखेंगे तो भी रेवेन्यू बढ़ा है, तो रेवेन्यू अच्छा हुआ है इनका। नेट प्रॉफिट देखते हैं, दिसंबर 2019 में 25 करोड़ का था और दिसंबर 2020 में 35 करोड़ का हो गया। पिछले क्वार्टर में सितंबर 2020 में 13 करोड़ का था। तो आप नेट प्रॉफिट देखेंगे क्वार्टरली बेसिस पे भी बढ़ा है और ईयरली बेसिस पे भी काफ़ी अच्छा बढ़ा है। तो ये दोनों हो गया इसके रेवेन्यू और नेट प्रॉफिट। शेयर होल्डिंग देखते हैं, प्रमोटर के पास दिसंबर 2019 में 25% था और दिसंबर 2020 में 21.7 हो गया। तो ईयरली बेसिस पे प्रमोटर ने कम किया है और पिछले क्वार्टर में 21.7 था, तो पिछले क्वार्टर में और इस क्वार्टर में एक ही बराबर है। बट एक प्रॉब्लम था दोस्तों, पहले 2019 में ये शेयर्स इनके प्लेज थे, बट अभी देखिए इनके एक भी शेयर प्लेज नहीं है, जो कि बहुत ही अच्छा न्यूज़ है। और ये शेयर के और भी ऊपर जाने के चांसेस बढ़ते हैं क्योंकि इनके शेयर जो है इन्होंने देखिए प्लेज को हटा दिया है। पिछले क्वार्टर सितंबर में ही इन्होंने अनप्लेज कर दिया है, मतलब प्लेजिंग हटा दिया है, जो कि बहुत ही अच्छे न्यूज़ है, ये अच्छी बात है। FII का देखते हैं, दिसंबर 2019 में 25% था, दिसंबर 2020 में 15% हो गया और पिछले क्वार्टर में करीब 13% था। पिछले क्वार्टर में भी बढ़ाया FII ने और लेकिन ईयरली बेसिस पे घटाया है। तो FII का ये था शेयर होल्डिंग पैटर्न। DII का देखते हैं, दिसंबर 2019 में करीब 7% था और दिसंबर 2020 में 3.72 हो गया और पिछले क्वार्टर में 4.23 था। तो ईयरली और क्वार्टरली बेसिस पर DII ने घटाया अपने परसेंटेज होल्डिंग। पब्लिक का देखते हैं, पब्लिक का दिसंबर 2019 में 43.47 था और दिसंबर 2020 में 60.06 हो गया और पिछले क्वार्टर में 60.91 था। तो पिछले क्वार्टर के कंपेयर में देखेंगे तो हल्का सा घटाया है और ईयरली बेसिस पे देखेंगे तो बढ़ाया है। तो पब्लिक का ये शेयर होल्डिंग पैटर्न था। तो मैंने आपको शेयर होल्डिंग पैटर्न और इसके फाइनेंशियल का बता दिया। आइए थोड़ा जानते हैं इसका टारगेट के बारे में कि टारगेट कहाँ तक हो सकता है। तो अभी जो है ये ट्रेड कर रहा है 255 पे और जो नोमुरा जो है, जो इन्वेस्टमेंट फर्म है, उनके एनालिसिस के अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं उन्होंने क्या बोला है कि पहले उन्होंने टारगेट रखा था 432 का, ठीक है, और अभी जो है ये टारगेट इन्होंने रखा है 446।
तो यहाँ से अभी इसके ऊपर जाने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, क्योंकि 2-3 फैक्टर हैं जो इसको ट्रिगर कर रहे हैं इस चीज़ को। तो आप देख सकते हैं 446 मतलब समझ लीजिए 450, तो अभी बहुत ज़्यादा मतलब ऑलमोस्ट डबल होने के चांसेस हैं, यहाँ से जो है डबल हो सकता है ये। तो हमें क्या करना चाहिए, हमें जो है इसके नीचे लेवल पे आप कलेक्ट कर सकते हैं, मतलब एक्यूमुलेट कर सकते हैं, थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी करके आप इसको एक्यूमुलेट करें। और ये लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा शेयर है और शॉर्ट टर्म के लिए भी। तो आप इस शेयर को बाई कर सकते हैं। इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न में हम लोगों ने देखा कि प्रमोटर ने शेयर्स अनप्लेज किए हैं, इनको 2-3 ऑर्डर्स मिले हैं, इन्होंने अपने डेप्ट रिड्यूस किया है और नोमुरा ने इसका टारगेट बढ़ा दिया। तो सभी तरफ से देखेंगे तो इसके अच्छे न्यूज़ हैं, तो इसको इस शेयर को लिया जा सकता है और आप 450 अराउंड के टारगेट पे इसको रख सकते हैं और इसको एक्यूमुलेट करते जाइए। और लॉन्ग टर्म के लिए भी और शॉर्ट टर्म के लिए, दोनों ही टर्म के लिए ये अच्छा शेयर है, आप इसको सोच सकते हैं लेने का। तो ये मेरे एनालिसिस थी या ये न्यूज़ था। आप अपना खुद का एनालिसिस और उसके बाद ही डिसीजन लें कुछ इन्वेस्टमेंट करने का। इसके अलावा आपको यदि ये न्यूज़ और ये एनालिसिस अच्छी लगी या जैसा भी है, आप लाइक या डिसलाइक कर सकते हैं और कमेंट कर सकते हैं। और आपने यदि ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। और इसके अलावा मेरा टेलीग्राम चैनल है जहाँ पर मैं फ्री के Intraday फ्यूचर ऑप्शंस और स्विंग ट्रेडिंग के कॉल देता हूँ, वो भी बिल्कुल फ्री है। आप चाहे तो उसे ज्वाइन कर सकते हैं। उसका लिंक मैं अपनी यूट्यूब चैनल के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। जब भी आप ये चैनल ज्वाइन करें, कुछ दिन उसको ऑब्जर्व करें, देखें, उसके बाद ही कोई डिसीजन लें। तो आप यदि इस शेयर में Va Tech Wabag में यदि आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपके लिए ये शेयर प्रॉफिटेबल रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।